Hello my unicorns I hope आप सब लोग ठीक हैं और आपने जो पहला सेशन है वो एंजॉय करा। अब हम दूसरा सेशन आज लेने वाले हैं। याद करने की कोशिश कीजिए लास्ट टाइम हमने क्या था? कॉम्बिनेशन रिएक्शन ठीक है, ये वाला। और कॉम्बिनेशन रिएक्शन मतलब क्या? तो वो रिएक्शन कि जिसमें दो या दो से ज़्यादा रिएक्टेंट हो और एक प्रोडक्ट मिलता है। फिर हमने बात की थी स्लेक लाइम के बारे में और उसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला वो क्या होता है? सी ए ओ एच ट्वाइस उसके बाद हमने बात की थी कि जब ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड अगर आप चूना लगाते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ कंबाइन होके वो कैल्शियम कार्बोनेट बनाता है और उसको वाइट वॉशिंग भी कहते हैं। And this is the formula for marble that is C A C O three आपको याद रखना है स्लेक लाइम मतलब सी ए ओ एच ट्वाइस ये वाला and C A C O three मतलब मार्बल ओके ये याद रखना है आपको। उसके बाद हमने बात की थी कि जब भी आप हीट देते हैं बाहर से तो उसको एंडोथर्मिक कहते हैं और जब हीट रिलीज़ होती है तब उसको एक्सोथर्मिक रिएक्शन कहते हैं। और हमने बात की थी about very important part that is this कि एंडोथर्मिक रिएक्शन होता है जो डाइजेशन के वक्त होता है, क्योंकि आप जो भी खाना खाते हो उसमें मोस्टली कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। फिर वो कार्बोहाइड्रेट्स है वो ग्लूकोज में कन्वर्ट होते हैं और फिर वो ग्लूकोज हमारी बॉडी को एनर्जी देता है और यही पूरा रेस्पिरेशन का प्रोसेस है। आपको इसे याद रखना है और इसके बाद हम लोग अभी करने वाले हैं डिकम्पोजिशन रिएक्शन। डिकम्पोजिशन मतलब क्या? तो टोटली उल्टा आ, है ये। उसमें क्या था कि दो या दो से दो ज़्यादा रिएक्टेंट है वो एक प्रोडक्ट देते थे। इधर क्या होता है, एक रिएक्टेंट दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट्स में स्प्लिट अप होता है। ठीक है, एक रिएक्टेंट दो या दो से ज़्यादा प्रोडक्ट में स्प्लिट अप होता है। इधर जैसे कि F E S O four, F E S O four को फेरस सल्फेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं F E S O four को? फेरस सल्फेट। जब आप उसे हीट करते हैं तब वो क्या देता है? F E two O three, ferric oxide, sulphur dioxide and sulphur trioxide, वो तीन चीज़ें देता है। ओके, एक रिएक्टेंट ब्रेक होता है काफ़ी सारे अलग अलग प्रोपोर्शन के प्रोडक्ट्स में। This is what is the definition of it. अब ये अगर हमें देखना हो तो हम कैसे देखें? Just have a look at it. ये ferrous sulphate F E S O four, उसमें उसको जब आप हीट करते हो तब उसमें जितना भी पानी होता है, ओके, वो पानी है जब आप उसे हीट करते हो तो उसका कलर चेंज हो जाता है। आप घबराइए नहीं, हम ये अभी एक वीडियो इसी में आपको एक छोटा सा वीडियो भी दिखेगा थोड़ी देर में। और जब भी डिकम्पोजिशन होता है तो हमें क्या मिलता है? फेरिक ऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड। ठीक है, डिकम्पोजिशन रिएक्शन ये है वो फेरस सल्फेट वाला video. Just a moment,
We have some ferrous sulfate crystals. Take the ferrous sulfate crystals in the test tube,
you can see its colour as green.
heat it over the flame.
ये लाइव एक्सपेरिमेंट है, ग्रीन कलर के।
Initially, the crystals decolorize as they lose the water of crystallization and turn anhydrous. The anhydrous ferrous sulfate then further breaks down into ferric oxide and a mixture of sulfur dioxide and sulfur trioxide. In fact, you will be able to detect the distinct smell of burning sulfur, but do not stay around for long since sulfur dioxide and sulfur trioxide are toxic gases. The decomposition reaction can be represented as 2FeSO4 gives Fe2O3 plus SO2 plus SO3.
तो देखा ना आपने कि कैसे सबसे पहले आप ferrous sulphate hydrated means it is having, uh, uh, water, तो वो कौन से कलर का है? ग्रीन कलर का। आप सबसे पहले जब उसे हीट करेंगे तब वो थोड़ा ब्राउन कलर का होगा और बाद में मतलब वो अपना वाटर लूज करेगा। वाटर लूज करने के बाद ये रिएक्शन होगा कि जिसमें आपको फेरिक ऑक्साइड, ये यहाँ पे आप उसका कलर देख सकते हैं, थोड़ा सा brown like reddish brown colour है, और SO2 और SO3 आप देख सकते हैं। अभी जो आपने पूरा वीडियो देखा वो एक लाइव वीडियो था, लाइव किया हुआ था, और, अ, ये आपको याद रखना है, ठीक है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखनी है वो है ये पूरा रिएक्शन, ये जो रिएक्शन है वो, ठीक है। आप अपनी बुक और पेन तो लेके ही बैठे होगे। I am giving you 1 minute time to just write this whole reaction once again. Be quick. Uh, here your 1 minute ends and now let's move further. हम आगे पढ़ते हैं। तो क्या होता है, फेरस सल्फेट का कलर कौन सा होता है? ग्रीन।
ओके, फेरस सल्फेट का कलर होता है ग्रीन, और जब आप उसे हीट करते हो तो आपको अलग-अलग कलर मिलते हैं। Uh, then you are having one more chemical reaction, decomposition of calcium carbonate to calcium oxide and carbon dioxide, that is also happening. मतलब, uh, याद कीजिए C A C O three, C A C O three, it gives what? C A O plus C O two. उल्टा रिएक्शन, uh, जो पहले था उसके हिसाब से calcium carbonate that is C A C O three, आप उसे हीट करोगे तो आपको कैल्शियम ऑक्साइड मतलब कि लाइम मिलेगा। एंड उसके बहुत सारे यूजेस हैं। It is use in the manufacturing of cement. And, uh, because आप इसे हीट करते हो इसलिए उसे क्या कहा जाता है? Thermal decomposition reaction. Thermal मतलब क्या? तो आप उसे हीट देते हो, उसको क्या बोलते हैं? Thermal decomposition reaction. Okay, तो हर वो रिएक्शन के जिसमें आप हीट देते हैं उसको क्या बोलते हैं? Thermal decomposition. काफ़ी सारे ऐसे हम अलग अलग टाइप के डिकम्पोजिशन अभी देखेंगे। Okay, let's have a look. ये आपने अभी फेरस सल्फेट वाला एक्सपेरिमेंट देखा है, वो है। उसके बाद जो दूसरा डिकम्पोजिशन रिएक्शन दिया हुआ है वो है ये लेड नाइट्रेट वाला। लेड नाइट्रेट का कलर क्या है? तो इट इज़ कलरलेस। देखिए ये केमिस्ट्री है, यहाँ पे आपको थोड़े ज़्यादा नंबर ऑफ कलर्स याद रखने पड़ेंगे, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है सिवाय इसे याद रखने के। फेरस सल्फेट ग्रीन कलर का था, फिर फेरिक ऑक्साइड कौन से कलर का आया? Reddish brown. अब यहाँ पे क्या है? Lead nitrate, lead is P B nitrate N O three. तो लेड नाइट्रेट जो है जब आप उसे हीट करते हैं तब वो हीट करने की वजह से वो लेड ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, ऐसे तीन चीज़ें हमें मिलती हैं। Okay, you are getting three things over here. कौन सी कौन सी? ये lead oxide, P B O, four N O two, nitrogen dioxide gas, N O two आपको पता है, और ऑक्सीजन गैस। ठीक है, और आप क्या देख पाओगे? You can see the brown fumes. ये आप देख रहे हैं फ्यूम जो बाहर निकलेगी, मतलब जो धुआँ बाहर निकलेगा वो ब्राउन कलर का होगा। So lead nitrate which is colourless, it will give you lead oxide and nitrogen dioxide as well as oxygen is evolve. ये एक थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन है। क्यों थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन है? क्योंकि हम इसे क्या कर रहे हैं? हीट कर रहे हैं। ठीक है, लेट्स मूव फर्दर। ये थर्मल डिकम्पोजिशन रिएक्शन का वीडियो है।
Hello everyone. In this video, we will study about the heating of lead nitrate and we will classify the type of reaction. Materials required for this activity: white crystalline lead nitrate, Bunsen burner, dry test tube with holder, incense stick and one spatula. Now let's do the activity. Take about 2 gram of the white crystals of lead nitrate in a dry test tube. Heat it over the flame and care must be taken here. Tilt the test tube away from you to avoid fumes. Observe the heating process carefully. You can see that lead nitrate is producing a crackling sound
Fumes भी आप देख सकते हैं, ये जो फ्यूम्स हैं वो ब्राउन कलर की हैं। ये वीडियोस इस वजह से डाले गए हैं ताकि आप विजुअलाइज कर सकें इन सब चीज़ों को, आप समझ सकें हर एक जगह पे अपने हिसाब से जहाँ जहाँ इम्पोर्टेंट है ये सारे वीडियोस दिए गए हैं। स्पैचुला मतलब चम्मच जैसा ही होता है, कुछ ज़्यादा उसमें बड़ा होता नहीं है। और, अम, ये आप देख सकते हैं कि लेड नाइट्रेट का कलर क्या था, तो it was white in colour. फिर जब आपने उसे हीट किया तो जो धुआँ निकला वो कौन से कलर का था, ब्राउन कलर का। ओके, फिर आप पूरा अभी ये वीडियो देखिए अभी,
along with brown fumes of nitrogen dioxide. Let's burn the incense stick and let's put glowing stick inside the test tube and you will see that it reignite.
ठीक है। आपने देखा कि वो इग्नाइट हुई। ये इग्नाइट क्यों हुई? क्योंकि oxygen is supporter of combustion. कहीं पे भी आग लगती है और अगर हवा तेज़ चले तो क्या होता है, सीधी सी बात है कि वो हवा है वो और ज़्यादा उछलती है। ये साइंस है कि ऑक्सीजन है, ये उसकी प्रॉपर्टी है कि it supports combustion. अभी यहाँ पे उन्होंने इंसेंस स्टिक मतलब अगरबत्ती क्यों डाली, इसी वजह से डाली कि ये चेक करने के लिए कि ऑक्सीजन प्रोड्यूस होता है कि नहीं। तो आप देख सकते हैं कि जैसे ही ये अंदर डाला गया तब वो इग्नाइट हुआ। इससे हमें क्या पता चलता है, इससे हमें ये पता चलता है कि ये एक, अ, मतलब ऑक्सीजन प्रोड्यूसिंग, अ, एक्सपेरिमेंट है। इसका बाय प्रोडक्ट क्या है, oxygen.
And we see the observations here. First observation is color change. There is a color change. White color lead nitrate is heated and it get converted into yellow color lead oxide. Second observation is brown fumes evolved here, and these brown fumes are due to nitrogen dioxide gas. Third observation, the glowing stick reignite, which suggests the presence of oxygen in the reaction.
Chemical reaction involved here, lead nitrate after heating converted into simpler compounds that are lead oxide, which is yellow in color, nitrogen dioxide having brown fumes, and oxygen gas. So we can classify it as a thermal decomposition reaction. The decomposition reactions are those reactions in which a single compound splits into two or more simpler compounds under suitable conditions. Thanks for watching.
ठीक है, तो आपने देखा कि कैसे ये यूज़फुल है। अब नेक्स्ट इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन। यहाँ तक तो ठीक था कि आपको थर्मल मतलब आप हीट करते हो। अभी जो नेक्स्ट डिकम्पोजिशन का रिएक्शन है वो है ये इलेक्ट्रोलाइटिक, मतलब आप इलेक्ट्रिसिटी दे के आप डिकम्पोजिशन करते हो। बड़ा आसान सा रिएक्शन है ये। इधर क्या है, हम वाटर ले रहे हैं, हम वाटर को डिकम्पोज करेंगे। वाटर में कौन से दो एलिमेंट्स हैं, एक हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है। तो जब वाटर में से इलेक्ट्रिसिटी पास होगी तो आपको कौन से दो, अ, गैसेस मिलेंगे, hydrogen and oxygen. Oxygen and hydrogen, this two gases you will get. जब भी इलेक्ट्रिसिटी पास आउट होगी तब आपको ये दो, अ, मतलब आपको आउटपुट में मिलेंगे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन गैस। अभी, अ, बेसिकली ये रिएक्शन होता कैसे है वो मैं आपको पहले समझा दूँ पूरा, फिर, अ, आपको उसका वीडियो भी दिखाया जाएगा ताकि क्लैरिटी है वो ज़्यादा ही बढ़ जाए। अभी आप देख सकते हैं कि एक मग है और उस मग में हमने पानी डाला हुआ है। You can see the water over here, ठीक है, ये पानी है। अब पानी में आपने दो कार्बन के इलेक्ट्रोड्स रखे हैं, दिस ग्राफाइट रॉड्स आप जो देख सकते हैं, ठीक है, दिस वन, ये वाला, और आप उसे कनेक्ट करते हो एक पॉजिटिव टर्मिनल से जिसे कहते हैं एनोड और एक नेगेटिव टर्मिनल से जिसे कहते हैं कैथोड। फिर आप उसे, अ, थ्रू बैटरी आप, अ, उसे करंट देते हैं और इसमें हम थोड़ा सा एसिड डाल देंगे, लिटिल बिट ऑफ, या तो सल्फ्यूरिक एसिड मतलब H two S O four, या तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड मतलब एच सी एल। इन दोनों में से कोई एक एसिड इसमें डाला जाता है ताकि पानी है वो एसिडिफाइड हो, थोड़ा एसिड वाला हो। एसिड वाला होगा तो उससे क्या होगा, फटाफट फटाफट रिएक्शंस है वो होते जाएँगे। तो जब भी आप, अ, मतलब, अ, करोगे तो कभी-कभी इसके ऑब्जर्वेशन में आप क्या देखोगे, तो दो हैं, एक एनोड पे और एक कैथोड पे, right. Just a moment, we are talking about this. हाँ, तो इसमें आ, होता क्या है, हाइड्रोजन जहाँ प्रोड्यूस होता है वहाँ पे आप एक पॉपअप साउंड सुनोगे। पॉपअप साउंड मतलब क्या? तो जब पॉपकॉर्न कैसे फूटता है तब कैसा आवाज़ आता है, उसको क्या बोलते हैं? It's called as pop sound. तो जब भी हाइड्रोजन है वो प्रोड्यूस होता है तब ऐसी आवाज़ आने लगती है। और आप देख सकते हो यहाँ पे हाइड्रोजन का प्रपोर्शन और ऑक्सीजन का प्रपोर्शन। आप देख सकते हो कि हाइड्रोजन डबल है एज कंपेयर टू ऑक्सीजन, क्योंकि वाटर की फॉर्मूला क्या है खुद की, H two O, double the amount of hydrogen हमें मिलेगा। और जब आप यहाँ पे जो ऑक्सीजन मिला है, जब आप उसे उसके नज़दीक आप बर्निंग कैंडल या तो इंसेंस स्टिक लेके आओगे तब वो बहुत ज़्यादा ब्राइटली ग्लो होगी। क्यों? क्योंकि हमने अभी अभी पढ़ा कि ऑक्सीजन क्या करता है, तो ऑक्सीजन है वो सपोर्ट करता है कंबशन को। आइए हम इसका भी एक वीडियो है, आराम से इसका पूरा वीडियो लाइव वीडियो देख लेते हैं। Let's see.
Electrolysis of water. Try this activity. Dissolve 2 gram salt in 500 milliliters pure water. Take 250 milliliters of this solution in a 500 milliliters capacity beaker. Connect two electrical wires to the positive and negative terminals of a power supply. Remove the insulating cladding from about 2 centimeter portions at the other ends of the wires. These are the two electrodes. Fill two test tubes up to the brim with the prepared dilute salt solution. Invert them on the electrodes without allowing any air to enter. Start the electric current under 6 volt potential difference from the power supply. Observe what happens in the test tubes after some time. 1. Did you see the gas bubbles forming near the electrodes at the test tubes? 2. Are these gases heavier or lighter than water? These gases are lighter than water as they are collected by downwards displacement of air.
ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट था कि the are like collected by downward displacement of water. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो आपको उसका स्क्रीनशॉट भेजा जाएगा, don't worry.
3. Are the volumes of the gases collected over the solution in the two test tubes the same or different?
They are different, you can see. Okay, the one जहाँ पे हाइड्रोजन है वो डबल है।
No, they are different.
It is found in the above activity that the volume of the gas formed near the cathode is double that of the gas formed near the anode. Scientists have shown that hydrogen gas is formed near the cathode and oxygen gas near the anode. From this, it is clear that electrolysis of water has taken place and its constituent elements have been released. The concerned electrode reactions are as follows. Cathode reaction, 2H2O liquid plus 2 electrons gives H2 gas plus 2OH minus aqueous. Anode reaction, 2H2O liquid gives O2 gas plus 4H plus aqueous plus 4 electrons. Test the solutions in the two test tubes with litmus paper. What do you see? Oxygen and hydrogen gas have no effect on litmus paper. Repeat the activity by using dilute H2SO4 as well as dilute NaOH as the electrolyte.
ठीक है, तो ये पूरा रिएक्शन था कि कैसे आप वाटर को स्प्लिट करके हाइड्रोजन और ऑक्सीजन बनाते हो। The whole of the experiment, I hope it's clear. उसके बाद next particular content, that is this, that is ये photo decomposition reaction. Okay, P H O T O, we are talking about photo decomposition reaction. Photo means what? Photo मतलब आपकी फोटो वोटो नहीं, फोटो मीन्स लाइट। जब भी लाइट की हेल्प से कोई भी डिकम्पोजिशन रिएक्शन होता है तो उसको क्या बोलते हैं? Photo decomposition reaction. अगर, अ, मतलब बेसिकली देखा जाए तो आपकी टेक्स्ट बुक में ये एक ही, अ, कंटेंट दिया हुआ है फोटो डिकम्पोजिशन रिएक्शन का, वो क्या है देख लेते हैं। ये है सिल्वर क्लोराइड ए जी सी एल। ओके, जब सनलाइट के प्रेजेंस में आप सिल्वर क्लोराइड एक चाइना डिश में रखते हो तो आपको ग्रे कलर ऑफ सिल्वर और क्लोरीन गैस है वो इवोपरेट हो जाता है, ये आप देख सकते हैं। बेसिकली सिल्वर क्लोराइड है वो धीरे धीरे उसका कलर डीप ग्रे होता है, आ, जैसे ही सनलाइट जाती जाती है जाती जाती है जाती जाती है, और क्लोरीन गैस है वो तो हवा में उड़ जाता है। सिल्वर ब्रोमाइड या तो इवन सिल्वर आयोडाइड उसके साथ आप करोगे तो भी आप देखोगे कि वो भी, आ, सेम रिएक्शंस होते हैं, बट सिल्वर आयोडाइड है वो फटाफट होता है और सिल्वर क्लोराइड है उसमें कंपैरेटिवली स्लो होता है, आ, और फास्टेस्ट है वो सिल्वर आयोडाइड में होता है।
ओके, तो ये जो रिएक्शंस है वो ब्लैक एंड वाइट फोटोग्राफी जब भी करनी हो तब यूज़फुल होते हैं। सो uh, आज हम uh, यही करेंगे that is decomposition reaction. Mind well, ये छोटा कंटेंट नहीं है क्योंकि आपको तीन अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स हैं वो याद रखने हैं और uh, मतलब आपको लर्न भी करने हैं। ये आसान नहीं है, वर्ड टू वर्ड आपको रिएक्शंस याद होने चाहिए, वर्ड टू वर्ड। आपको क्या करना है तो डिकम्पोजिशन रिएक्शन का ये जो इक्वेशन है वो आपको लर्न करना है और आपको लर्न क्या हुआ आपका ही वीडियो, ये ही रिएक्शन का, ये F E S O four वाला, फिर वाटर वाला और लेड नाइट्रेट वाला, उनके कलर्स के साथ कि कौन सा कौन सा कलर आएगा। ठीक है, आपको व्हाट्सएप किया जाएगा कि आपको ये रिएक्शन लर्न करना है विथ नीचे जो लिखा होगा कि ये लेड नाइट्रेट कलर वाइट, वो आपको लर्न करके मेरे को अपना वीडियो निकाल के भेजना है। ठीक है, और वो भी मतलब आपको टाइम भी लिख मैं बोल लूँगी ग्रुप में। बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, प्लीज़ इसे लाइटली नहीं लीजिएगा। ठीक है, F E S O four what does it give, F E two O three plus S O two plus S O three. बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, ये ग्रीन कलर का था, ये रेडिश ब्राउन, और फिर आप इसके फ्यूम्स देख सकते हैं। Then next is calcium carbonate C A C O three. When it is heated what do you get, C A O, calcium oxide, which is called as quicklime और लाइम। फिर हमने देखा ये पर्टिकुलर रिएक्शन की कैसे हाइड्रेटेड फेरस सल्फेट है वो फेरिक ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाता है कि जिसका कलर है रेडिश ब्राउन और उसकी स्मेल भी आती है आपको, you get that stinging smell of sulphur, और इसलिए वो लोग टिल्ट करते हैं। टिल्ट मतलब uh, सीधी टेस्ट ट्यूब नहीं रखते हैं, ऐसे आड़ी टेस्ट ट्यूब रखते हैं। ठीक है, फिर ये lead nitrate, lead nitrate P B N O three, word to word equation याद होना चाहिए। जब भी आप उसे हीट करते हो आपको लेड ऑक्साइड मिलता है और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन गैस। और जो फ्यूम्स प्रोड्यूस होते हैं नाइट्रोजन के, उसका कलर भी याद रखना है ब्राउन, लेड ऑक्साइड का तो येलो और लेड नाइट्रेट का तो इट इज़ कलरलेस। ठीक है, उसके बाद आपने इसका पूरा वीडियो भी देखा था। फिर इलेक्ट्रोलाइटिक डिकम्पोजिशन, ये जो आप करोगे तो उसमें आपको ये डायग्राम भी आपको ड्रॉ करने को आएगा। आपको बहुत ही अच्छे से इसको ड्रॉ करना है, लिखना है और लर्न करना है। आ, पूरी एक्टिविटी के फॉर्म में आपको याद होना हो, बट ओवरऑल आपको पता होना चाहिए कि आप क्या कर रहे हो। आप एक मग ले रहे हो, मग में आप पानी डाल रहे हो, पानी में आप थोड़ा सा उस एक्टिविटी में नमक डाला गया था, नमक की जगह आप कोई भी एसिड डाल दो या कोई भी बेस डाल दो तो भी ये रिएक्शन सेम होगा।
फटाफट होने इलेक्ट्रोलाइसिस करने के लिए ये करना ज़रूरी है। फिर आप उसे ऐसे अरेंज कर देते हो जैसे हम, हमने फिगर में देखा। फिर दो टेस्ट ट्यूब लेने की और उससे उसके दोनों एंड्स पे आपको ग्रेफाइट रॉड्स मतलब कार्बन रॉड्स रख देने के और आपको इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करने की। तो आप देखोगे कि हाइड्रोजन गैस है और ऑक्सीजन गैस है वो प्रोड्यूस होते हैं। हाइड्रोजन डबल द अमाउंट में प्रोड्यूस होते हैं, ऑक्सीजन कम प्रपोर्शन में प्रोड्यूस होते हैं। हाइड्रोजन की वजह से पॉपअप साउंड आता है, पॉपकॉर्न फूटता है तब जो साउंड आता है वो वाला साउंड। और hydrogen double the amount of oxygen produce होता है। ठीक है, तो ये एक बड़ी इम्पॉर्टेंट सी बात है जो आपको ध्यान में रखनी है। ये उसका पूरा वीडियो था। और ये लास्ट रिएक्शन है, that is this two A G C L. Once you are heating it in presence of sunlight, what will you get? You will get two H E and chlorine gas will evaporate. वो फटाफट फटाफट भाग जाएगा। ठीक है, तो आज हमने जितना भी किया, सबसे पहले डिकम्पोजिशन रिएक्शन का डेफिनेशन और ये जो हमने तीन एक्टिविटीज़ की उसमें विथ कलर्स रिएक्शंस आपको लर्न करके, सच कहूँ तो ऐसे रट्टा मार के बहुत अच्छे से अपना वीडियो शूट करके मुझे भेजना है। आप ये वीडियो जब भी देखोगे, आई थिंक आप आज अभी अगर सुबह देख रहे हो तो आज शाम तक आपको विद इन ट्वेल्व आवर्स आपको मुझे ये लर्न करके वीडियो अपना भेजना है। That's compulsory. Okay, if you will not do then you will have to write it more number of times. तो बेटर है आप तीन ही रिएक्शन है बट विथ कलर्स आपको अच्छे से लर्न करने हैं। Okay, and it will be WhatsApp to you this three things. That is all for today, इतना ही था। All the very best for the whole of the learning process. और आपको कहीं पे भी कोई भी दिक्कत हो तो आप मेरे को कॉल कर सकते हो। Bye bye, have a good day.